Techy Pawan Academy को Subscribe करने के लिए ये बटन दबाएं।
Welcome students, मेरे चैनल Techy Pawan Academy में आपका फिर से स्वागत है। कंटेंट मतलब Techy Pawan Academy, ये मेरा सिंबल है। आपको अर्थशास्त्र का अगर कंटेंट चाहिए तो यहां मिलेगा आपको। आज का उसी कंटेंट की सीरीज में हमारा आज का टॉपिक है खुली अर्थव्यवस्था और बंद अर्थव्यवस्था में क्या अंतर है। इस टॉपिक में हम देखने वाले हैं कि द्विक्षेत्रीय अर्थव्यवस्था, त्रिक्षेत्रीय अर्थव्यवस्था और चतुर्क्षेत्रीय अर्थव्यवस्था में क्या अंतर है और वो कैसे खुली अर्थव्यवस्था और बंद अर्थव्यवस्था से उसका संबंध है। तो जल्दी से चैनल को Subscribe कर लीजिए और आइए देखते हैं इस वीडियो को।
स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है खुली अर्थव्यवस्था और बंद अर्थव्यवस्था। आइए देखते हैं इस नई सीरीज को। सबसे पहले अर्थव्यवस्था क्या होती है वो मैं आपको बता देता हूं। अर्थव्यवस्था वह व्यवस्था है जिसके अंतर्गत हम समस्त आर्थिक क्रियाओं, उपभोग क्रिया, उत्पादन क्रिया, वितरण क्रिया आदि का अध्ययन करते हैं। अर्थात केवल पैसे का अध्ययन नहीं करते हैं अर्थव्यवस्था में, हम इन सभी क्रियाओं का अध्ययन करते हैं। आप देख सकते हैं ये उपभोग क्रिया है जो परिवारों द्वारा सामान खरीदकर की जा रही है, ये उत्पादन क्रिया है जिसमें फैक्ट्रियां उत्पादन का कार्य कर रही हैं, और ये वितरण क्रिया है जिसके माध्यम से जो आय का सर्जन हुआ है उसे बांटा गया है और उससे खरीदारी हो रही है। आगे बढ़े, अर्थव्यवस्था को चार क्षेत्रों में बांटा गया है: परिवार क्षेत्र सी, उत्पादक क्षेत्र आई, सरकारी क्षेत्र जी और विदेशी क्षेत्र एक्स माइनस एम। अगर आपको इनके बारे में और अधिक जानकारी चाहिए तो आप मेरे एक सेपरेट वीडियो है इसके ऊपर, उसे पूरा देखें तो डिटेल मिल जाएगी आपको। अब हम आते हैं बंद अर्थव्यवस्था के प्रकार। पहला है जिसमें द्विक्षेत्रीय अर्थव्यवस्था। इस अर्थव्यवस्था में केवल दो ही क्षेत्र होते हैं, परिवार क्षेत्र, उत्पादक क्षेत्र आई, और यह बंद अर्थव्यवस्था कहलाती है। बंद अर्थव्यवस्था को दो भागों में बांटा जाता है, टू सेक्टर मॉडल और थ्री सेक्टर मॉडल। तो इन दोनों ही अर्थव्यवस्थाओं को हम बंद अर्थव्यवस्था के नाम से जानते हैं। त्रिक्षेत्रीय अर्थव्यवस्था, इस अर्थव्यवस्था में केवल तीन क्षेत्र होते हैं, परिवार क्षेत्र सी, उत्पादक क्षेत्र आई एवं सरकारी क्षेत्र जी, और यह भी बंद अर्थव्यवस्था कहलाती है। क्यों कहलाती है, इसका कारण है, आइए चौथी अर्थव्यवस्था में इसका पता चलेगा हमें। यह है आ गई हमारी खुली अर्थव्यवस्था, चतुर्क्षेत्रीय अर्थव्यवस्था। इस अर्थव्यवस्था में सभी चार क्षेत्र सभी चार क्षेत्र कौन से हो गए? सी, आई, जी और एक्स माइनस एम। जब तक अर्थव्यवस्था में ये तीन क्षेत्र रहते हैं तब तक उसे बंद अर्थव्यवस्था कहते हैं, और जैसे ही किसी अर्थव्यवस्था में ये क्षेत्र जुड़ जाता है एक्स माइनस एम वाला, तो उसे हम खुली अर्थव्यवस्था कहते हैं। विदेशी क्षेत्र के अंतर्गत शेष विश्व के साथ होने वाला समस्त व्यापार, आयात एवं निर्यात इसमें शामिल किया जाता है। आयात एवं निर्यात जुड़ जाने के कारण ही चतुर्क्षेत्रीय अर्थव्यवस्था को खुली अर्थव्यवस्था के नाम से जाना जाता है। तो ये तो हो गई हमारी टू सेक्टर इकोनॉमी। ये कौन सी सेक्टर हो गई? Two sector economy. ये हो गई हमारी थ्री सेक्टर इकोनॉमी, और ये हो गई हमारी C plus I plus G plus X minus M. ये हो गई हमारी, ये हो गई हमारी फोर सेक्टर इकोनॉमी। तो ये टू सेक्टर इकोनॉमी में भी आयात निर्यात नहीं है, इसलिए इसे बंद अर्थव्यवस्था कहेंगे। थ्री सेक्टर इकोनॉमी में भी आयात निर्यात नहीं है, इसलिए इसे भी बंद अर्थव्यवस्था कहेंगे। तो आयात निर्यात केवल इस चतुर्क्षेत्रीय अर्थव्यवस्था में आता है, इसलिए केवल इसे ही खुली अर्थव्यवस्था कहते हैं, Open Economy. अन्य किसी भी अर्थव्यवस्था को हम खुली अर्थव्यवस्था नहीं कहेंगे। आप देख सकते हैं ये खुली अर्थव्यवस्था होने के कारण भारत में अभी अभी राफेल का आयात किया गया था, तो ये आयात का प्रतीक है ये राफेल। आप देख सकते हैं इन तालिका में ये हमारे top ten import source of India है। भारत सबसे ज्यादा आयात किससे करता है? चाइना से करता है। दूसरे नंबर पर यूएसए से करते हैं हम, फिर उसके बाद यूएई से, और इस प्रकार से ये हमारा क्रम है हमारे आयात का। हम सबसे ज्यादा आयात चाइना से तेरह पॉइंट अड़सठ परसेंट करते हैं, जबकि निर्यात हम किसे करते हैं सबसे ज्यादा? निर्यात हमारा पंद्रह पॉइंट अट्ठासी परसेंट निर्यात यूएसए को होता है, बावन पॉइंट तैंतालीस बिलियन डॉलर, जबकि दूसरे नंबर पे यूएई है हमारे निर्यात में, और थर्ड नंबर पे आता है हमारा चाइना। तो आप देख सकते हैं आयात हम कर रहे हैं तेरह पॉइंट अड़सठ परसेंट, सत्तर बिलियन का आयात कर रहे हैं, जबकि निर्यात हम चाइना को मात्र सोलह बिलियन का ही कर रहे हैं। तो ये हमारे व्यापार घाटे का एक सबसे बड़ा कारण भी है। फिर आगे बढ़ते हैं, ये है top ten commodities of India's export 2017-18 और 18-19 में हमने क्या आयात निर्यात किया है और ये क्या आयात किया है उसकी तालिका है। ये एनुअल रिपोर्ट है 2018-19 की, डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स की, वहां से लिया गया है आंकड़े ये।
तो आप देख सकते हैं हम सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट क्या कर रहे हैं, ड्रग फॉर्मुलेशंस का, बायोलॉजिकल्स का हम निर्यात कर रहे हैं सबसे ज्यादा। फिर दूसरे नंबर पे हम एग्रोकेमिकल्स का निर्यात कर रहे हैं। आप देख सकते हैं ये हमारी आया निर्यात की जाने वाली मदें हैं जो हम यूज करते हैं, इन सबको हम करते हैं। मोटर व्हीकल्स हो गए, मैन मेड यार्न हो गया, ऑटो कंपोनेंट्स हो गए, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हो गए, ये भी हम निर्यात करते हैं। फिर हम आयात क्या कर रहे हैं, आयात के रूप में हम पेट्रोल कर रहे हैं, पेट्रोलियम क्रूड ऑयल जो से सबसे ज़्यादा हमारे यहाँ यूज होता है। गोल्ड का भी हम बहुत आयात करते हैं, वेजिटेबल्स का, मिनरल्स का, शुगर का, ऐसे ये सभी चीज़ें हमारी आयात की जाने वाली हैं और ये सभी हमारी चीज़ें निर्यात की जाने वाली है। उम्मीद है आपको ये आंकड़े भी अच्छे लगे होंगे और ये आपको समझ में आया होगा कि खुली अर्थव्यवस्था और बंद अर्थव्यवस्था में क्या अंतर होता है। बड़ा सिंपल टॉपिक था। आपको अगर कंटेंट अच्छा लगा हो तो मुझे जरूर Subscribe करें। बहुत-बहुत धन्यवाद।